अभी पिछले वीडियो के अंदर हमने आपको दिखाया था प्रिंस का प्रिंस रेजिडेंशियल कैंपस। तो आज हमारे साथ यहाँ अभिभावक हैं जो अपने बच्चे का यहाँ एडमिशन करवाया है। पहले तो कहाँ से आए आप?
मैं सर श्रीनिवास मीणा धौलपुर से आया हूँ सर।
अच्छा, धोलपुर से।
जी सर।
तो धोलपुर से आपको कैसे पता लगा प्रिंस के बारे में, कहाँ सुना आपने?
सर प्रिंस का नाम सब जगह सुन रखा है। ये धौलपुर के लिए नहीं है, पूरे इंडिया में लोग जानते हैं इसको। <clears throat> बहुत अच्छी संस्था है सर ये। और
तो आपने ये जो प्रिंस का जो रेजिडेंशियल कैंपस है वो चुनने के पीछे क्या मतलब मकसद क्या रहा?
बच्चे के लिए सारी फैसिलिटीज़ एक जगह मिल जाती हैं। एजुकेशन के साथ साथ बच्चे का जैसे शारीरिक विकास है और नैतिक विकास भी होता है यहाँ पे।
अच्छा, वैसे भी आपको तो धोलपुर के रहने वाले हैं तो यहाँ पर हॉस्टल में रहना पड़ता है बच्चे को, है तो आपने ये देख लिया कि भाई अंदर ही रहे तो बाहर बिगड़े बिगड़े नहीं है, ये डर था?
जी। नहीं, ये है कि सर जैसे मतलब एजुकेशन के साथ साथ बच्चे का जैसे सांस्कृतिक विकास भी होता है, तो हर तरीके से मतलब यहाँ की जो टीम है पूरी तरह से मतलब विद्यार्थियों के विकास के लिए समर्पित है।
हम्म हम्म हम्म।
इस तरह से सर मैं प्रभावित हूँ इससे।
तो और भी आपने सीकर में और भी कोई दूसरी जगह भी ट्राई की, पहले कहीं जाके आए या सीधे प्रिंस ही आए?
जी सर, मैं ये मेरा सौभाग्य है सर, मैं प्रिंस के मानस बना के आया था और मैं डायरेक्ट प्रिंस में आया हूँ और मैं दूसरी जगह कहीं संपर्क नहीं किया।
हाँ हाँ हाँ। तो लोग सोचते हैं कि प्रिंस तो इतनी बड़ी कॉलेज है, इतना बड़ा वो है, मतलब यहाँ पर तो लोग डर जाते हैं कि जी फीस बहुत होगी, यहाँ के मालिक पता नहीं क्या होंगे। तो आपको कैसा मतलब यहाँ के स्टाफ का व्यवहार और ये कैसा लगा? मतलब कोई भी आदमी झिझके नहीं है।
सर यहाँ की जो टीम है उनसे बात करते हैं तो ऐसा लगता है कि अपन बहुत अच्छी जगह आए हैं और यहाँ की जो फैसिलिटीज़ है सुविधाओं को देख करके और पैसे तो एडजस्ट हो जाते हैं सर।
अच्छा बेटा, नाम क्या है?
सुमित मीना।
सुमित। बेटा इस, ये बता कि यहाँ जब आए तो इस कैंपस की सारी फैसिलिटी देखी,
हाँ देखी सर।
सबसे बढ़िया क्या लगा तेरे को?
सबसे बढ़िया मेरे को यहाँ की पढ़ाई और वो हॉस्टल सुविधा।
अच्छा, हॉस्टल सुविधा। तो हॉस्टल तो सब जगह होते हैं, सुविधाएं अच्छी होती है आजकल।
नहीं सर मेस मेस में अच्छा खाना मिलता है और
यहाँ क्या खास है? टेस्ट टेस्ट किया, मेस का खाना टेस्ट किया?
हाँ टेस्ट किया सर अच्छा था।
अच्छा, और यहाँ जो खेलने कूदने की जो सुविधाएं हैं वो
वो खेलने के लिए बैडमिंटन है स्विमिंग पूल है और भी कई सारी चीज़ें हैं।
कौन सा खेल पसंद है?
बैडमिंटन.
बैडमिंटन। और बैडमिंटन का ग्राउंड मिल गया तो तेरे तो मज़े आ गए यार फिर, हैं? खाना भी बढ़िया, बैडमिंटन खेलने के लिए मिल गया, और पढ़ाई तो खैर करनी पड़ेगी। तो आगे क्या बनने का विचार है?
Sir I I T N sir engineering हाँ सर।
I I T N. तो आई I T N क्यों?
मीणा लोग तो बहुत सरकारी अधिकारी में कोई एसपी है, कोई डीआईजी है, कोई कलेक्टर बना हुआ है, कोई कुछ बना हुआ है, हैं? तो फिर वो क्यों नहीं?
सर मेरी मैथ्स स्टार्टिंग से ही सही है तो इस वजह से I I T N sir.
अच्छा, मैथ्स तो रुचि रुचि इधर ही है आपकी है। बेटा हमेशा वही काम करना चाहिए जिसके अंदर अपनी रुचि हो। आपकी क्या एजुकेशन है?
मैं sir M A Hindi NET SLET हूँ सर मैं।
हाँ हाँ हाँ।
और धौलपुर में है सर, मैं सेकंड ग्रेड टीचर हूँ।
तो जॉब कहाँ पर है? अच्छा अच्छा, आप अध्यापक है।
जी सर।
तो भाई अध्यापक का बेटा है तो फिर तो तेरे को तो गाइडेंस तो पूरा मिला ही मिला है। फ़ायदा मिला कुछ अध्यापक का बेटा होने का?
मिला है।
भाई हमारे टाइम में तो जो मास्टरों के बेटे बिगड़ते ही थे।
नहीं सर फ़ायदा मिला है हाँ सर।
फ़ायदा मिला है पापा का है। तो ये देखिए, ये जो बच्चा है ये धौलपुर से आया है। यहाँ पर जो प्रिंस का रेजिडेंशियल कैंपस है उसमें इसने एडमिशन लिया है और यहाँ की सारी फैसिलिटी पहले इसने देखी है। और सबसे बड़ा यह है कि बच्चे का जो बच्चे की रुचि है वो है गेम्स खेलने के अंदर भी है, तो बैडमिंटन इसकी रुचि है और बैडमिंटन का कोर्ट इसको मिल गया तो और क्या चाहिए। खाना भी यहाँ अच्छा बता रहा है बच्चा, जिन्होंने क्योंकि टेस्ट करके देखा है। यहाँ जो भी आते हैं बच्चे या उनके पेरेंट्स, तो ये जाहिर है कि वो मेस में ही खाना खाते हैं तो खाना भी टेस्ट हो जाता है, उनके आओ भगत भी हो जाती है। तो आप भी यदि बच्चे का यहाँ पर यदि हॉस्टल के अंदर रखना चाहते हैं तो आपके लिए भी एक बहुत अच्छा विकल्प है प्रिंस का ये रेजिडेंशियल कैंपस, जो पालवास गांव के पास है और ये शहर से, शहर के कोलाहल से काफ़ी दूर है और शांति है, यहाँ पे कोई किसी तरह का पोल्यूशन नहीं। तो आपके लिए भी अच्छा विकल्प है यदि आप अपने बच्चे के लिए इस तरह का एजुकेशन देख रहे हैं तो। धन्यवाद।